Hey guys, welcome to tutorials by Shweta, I am Shweta and मैंने मेरा JRF कॉमा से क्वालिफाई किया है आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सब कुछ रिगारिंग NET and JRF मतलब NET and JRF होता क्या है, दोनों में डिफरिंस क्या है, कौन-कौन इस एक्जाम के लिए अप्लाई कर सकता है अगर आपका NET क्वालिफाई है, तो क्या बेनिफिट्स है और अगर आपका NET and JRF बोथ क्वालिफाई है, तो क्या बेनिफिट्स है तो आज हम सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं, आज आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना Let's get started सबसे पहले NET और JRF बहुत सारे लोगों को ये confusion रहती है कि क्या NET और JRF के लिए अलग-लग एक्जाम देना पड़ता है क्या दोनों का syllabus अलग-लग है तो नहीं, एक्जाम एक ही होता है फर्क इतना है कि दोनों की cut-off अलग-लग जाती है जो JRF की cut-off होती है वो NET के comparison में near about 8-10% high जाती है एक्जाम सेम ही होता है अब क्यों करना है NET qualify मतलब क्या मिलेगा qualify करके तो अगर आप कोई हर कोई चाहता है कि government job चाहिए तो अगर आपको government job चाहिए अगर आप government college के अंदर as an assistant professor पढ़ाना चाहते हो तो जरूरी है कि आपने NET qualify किया हूँ और in case क्योंकि vacancy पर भी depend करता है in case अगर government college के अंदर vacancy नहीं है तो आप private college के अंदर भी पढ़ा सकते हो तो अगर आप चाहते हो कि आपको assistant professor बनना है तो जरूरी है कि आपके पास NET JRF qualify हो JRF नहीं तो NET तो qualify होना ही चाहिए बिना NET qualify कि आप assistant professor नहीं बन सकते अप apply कोन कर सकते हैं इस exam के लिए तो वैसे तो अगर आपने अपनी master's कर रखी है तो आप इसे कोई भी इस exam के लिए apply कर सकता है बट main जो confusion है वो यह आती है कि क्या pursuing masters भी इस exam के लिए apply कर सकते हैं pursuing master मुलब कोई भी M.com है, MA है, M.S.C है अगर कोई अभी कर रहा है तो क्या वो apply कर सकते हैं तो बेशक आप किसी भी year में हो, first year, second year या उसमें भी किसी भी semester के अंदर हो आप इस exam को दे सकते हो Yes कोई फर्क नहीं पढ़ता अगर आप masters कर रहे हो तो आप इस exam को दे सकते हो बस शर्त यह है कि आपकी masters within two years complete होनी चाहिए अगर आपने within two years अपनी master complete नहीं की तो आपका जो net का for example अगर आपने आप amcom के अंदर हो, आपने second semester के अंदर exam दिया और आपका net jrf qualify भी हो गया but in case अगर आपकी re आ गई तो आपका जो net का certificate था, net jrf का जो certificate था, वो आपका cancel कर दिया जाएगा actually बहुत कम cases में होता ऐसे कि आपने net jrf qualify कर लिया and आपकी master's मेरी आगी but फिर भी हमें case ले के चलना पड़ेगा तो या आप master's के किसी भी year में हो, किसी भी semester में हो आप इस exam के लिए apply कर सकते हो बस शर्त यह है कि within two years आपकी master's complete होनी चाहिए अब what after qualify net, net qualify करने के बाद आपको क्या क्या opportunities मिलेंगी क्या क्या benefits हैं तो वो देखते हैं सबसब पहला benefit तो यही है अगर आपका सिर्फ net qualify है मैं उस case की बात कर रहे हूँ सबसे पहले तो आप as an assistant professor किसी भी government और private college के अंदर बढ़ा सकते हो okay secondly actually पहले होता था कि अगर आपने net qualify कर रखा है तो सिर्फ आप education side में ही जा सकते हो बट अब ऐसा नहीं है अगर आपका आज अपके case में आजकल बहुत सरी ऐसी companies हैं बहुत सरे नवरतन्स हैं NGOs हैं जो net qualify candidates को recruit करती है तो you can also go for that तो आप किसी organization के अंदर भी job कर सकते हो थर्ड अगर आपका सिर्फ net qualify है GRF नहीं है सिर्फ आपने net qualify किया है और आप आगे PhD करना चाहते हो तो जरूर है कि आप GRF qualify करो ऐसा कोई rule नहीं है कि बिना GRF के आप PhD नहीं कर सकते कर सकते हो बट अगर आपके पास GRF होगा तो आपको PhD करने में ज़्यादा benefits मिलेंगे तो इसलिए अगर आपने net qualify कर रखा है और आप PhD करना चाहते हो आगे तो I suggest कि आप GRF के लिए त्यारी करो GRF qualify करो ओके next अब अगर आपने GRF qualify है मतलब आपका net and GRF बहुत अगर आपका GRF qualify हो जाता है तो इसका मतलब यही होते हैं कि आपका net and GRF दोना ही qualify है तो GRF हो गया अब उसके बाद क्या opportunities है तो जितनी opportunities आपको net qualify करके मिल रही थी वो सभी opportunities after GRF आपको मिलेगी ओके तो extra क्या मिलेगा GRF वाले को तो वो है PhD जी हाँ अगर आपने GRF कर लिया आपको pay करेगी हर महीने शर्त यह है कि GRF qualify करने के within two years आपको PhD के अंदर enroll करना पड़ता है और अगर आपने within two years PhD में admission ले लिया तो government आपको हर महीने पैसे देगी जिस दिन से आपका PhD में admission हो गया और वो amount बहुत अच्छी होती है government आपको हर महीने pay भी करेगी जो कि without tax ही होता है क्योंकि वो scholarship दे रही है तो इस पर कोई tax वगरा नहीं लगता तो आपको हर महीने आपको GRF मिलता रहेगा हर महीने government आपको pay करेगी उसके अलावा आपको HR भी मिलता है आपको traveling allowance मिलती है क्योंकि नया rule है कि अगर आप universities के अंदर as an assistant professor पढ़ाना चाहते हो तो जरूरी है कि आप PhD कर रखी हो आपने बीना PhD वाला बंदा अब university के अंदर as an assistant professor नहीं लग सकता अगर आपका net qualify है तो आप colleges के अंदर पढ़ा सकते हो बट university के अंदर आप नहीं पढ़ा सकते university के अंदर पढ़ाने के लिए आपके पास PhD आपने कर रखा हो आपके पास doctorate की degree होनी चाहिए और अगर आपने GRF qualify कर लिया तो उसके बाद आप PhD अराम से कर सकते हो क्योंकि PhD एक काफी लंबा process है आपको पांच साल एक ही topic के उपर लगाने है तो और obvious ही बात है अगर आप master's के बाद ही हम PhD कर सकते है तो इतने time तक हम बिना किसी job के सिर्फ पढ़ाई करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है बिना किसी income source of income के तो government आपको pay कर रही है आप अराम से अपनी PhD करते हो ओके और वैसे भी अगर आप कहीं पर भी job करोगे तो जितनी amount आपको वहां मिलनी थी government आपको मिल दे रही है तो इसलिए net और जियारेफ में आप अपना target जियारेफ रखो ओके क्योंकि जियारेफ रखोगे तो उसे net qualify करने वाले को जितने benefits मिलने है उतने जियारेफ वाले को तो मिलनी है उसके अलावा बहुत benefits हैं जो जियारेफ वाले को मिलते हैं अगर आप कहीं जाते हो job के लिए for example अगर आप colleges में भी जाते हो तो एक बंदे ने सिर्फ net कर रखा है और एकने net in JRF उसका दोनों qualify है तो obviously बात है कि जिसका JRF qualify है उसको ज़्यादा preference दे जाएगी ओके तो इसलिए just focus on JRF बाकी हाँ आपका क्या aim है उसके भी depend करता है अगर आप नहीं चाहते हैं आगे PhD करना आप already job में हैं आप already एक assistant professor है क्योंकि अब एक नया rule अभी बनाता ये कुछ time पहले कि आपको college में पढ़ाने के लिए आपके पास net qualify होना clear होना चाहिए आपके पास तो इसलिए या अगर आप college में पहले से ही पढ़ा रहे हो आपके पास सिर्फ net नहीं है आप सिर्फ इसलिए ही net का exam दे रहे हो तो या you can go for net you don't need GRF but अगर आप PhD करना चाहते हो तो focus on GRF तो net करके कुछ नहीं होगा आपको GRF चाहिए ठीक है so yeah this is all about today's session I hope आपके सारे doubt clear होंगे कि net क्या है, GRF क्या है, GRF करने के बाद आपको क्या के benefits मिलने वाले है so yeah and yeah अगर आप चाहते हो कि मैं किसी एक particular topic के उपर video बनाऊ paper 1 और paper 2 commerce से regarding कोई भी particular topic जो आपको चाहिए आप वो comment box के अंदर लिख सकते हैं मैं definitely आपकी help करूंगी so yeah वीडियो अच्छे लगी तो please like and share the video and subscribe the channel thank you